एक मित्र पूछते हैं, हम अध्यात्म की यात्रा में जब निकलते हैं तो हम तलाश करते हैं Oneness की, उस परम चेतना से एक हो जाने की, सेपरेशन के खत्म हो जाने की, एंड ऑफ सेपरेशन की और अहंकार के समाप्त हो जाने की। लेकिन कभी-कभी मुझे लगता है कि क्या ऐसी स्थितियां वास्तव में घटती भी हैं? End of separation, end of the ego, अहंकार की समाप्ति, विभाजन की समाप्ति या वो एकता की अनुभूति, the state of Oneness, ये एक आंतरिक सत्य है। ये हमारे अंदर, हमारी चेतना में हमेशा से, पहले से ही शामिल एक सत्य है। इसकी तलाश किसी को करनी नहीं। और जब तक शरीर और मन है तब तक एक निश्चित किस्म का विभाजन भी है, सेपरेशन भी है। जब तक शरीर और मन है तब तक अहंकार भी है, ईगो भी है। तो जो भी आध्यात्मिक लोग बात करते हैं अहंकार के पूरी तरह समाप्त हो जाने की, वो बस एक अज्ञानता है। तुम देखो कि कोई बड़े से बड़ा संत हो, सिद्ध हो, Buddha हो, वो एक सेपरेट एंटिटी की तरह रह रहा है, एक अलग व्यक्ति की तरह रह रहा है और उसका एक निश्चित किस्म का ईगो भी है। ईगो या अहंकार इस स्थिति में और सेपरेशन भी इस स्थिति में कि तुम उसके पास जाओ तो वो तुमसे बात करता है, तुम उसको बुलाओ तो वो उत्तर देता है। वो इस तरह से Oneness में नहीं चला गया है कि तुम आवाज़ दो और वो खड़ा रह जाए, तुम उससे पूछो वो तुमको जवाब ना दे। तो ईगो या स्टेट ऑफ सेपरेशन किसी इनलाइटेंड पर्सन में, Buddha व्यक्ति में भी है और सामान्य व्यक्ति में भी है।
ईगो कभी पूरी तरह समाप्त नहीं होता, वो हमारी व्यवस्था का हिस्सा है। तो फिर प्रश्न ये उठता है, क्या कोई अंतर पड़ता है एक सामान्य व्यक्ति के अहंकार और उसकी अवस्था में और एक सिद्ध व्यक्ति के, एक एनलाइटेंड, एक बुद्ध व्यक्ति के अहंकार में? वो ईगो, अहंकार या सेपरेशन तो वहां पर वैसे ही होगा, लेकिन जो इनलाइटेंड पर्सन है, बुद्ध व्यक्ति है, उसके अंदर उससे पर्सनल आइडेंटिफिकेशन जा चुका होगा, व्यक्तिगत तादाद में समाप्त हो चुका होगा। उसके लिए वो केवल एक उपयोगिता की वस्तु है। सामान्य व्यक्ति के पास भी सेंस ऑफ सेपरेशन है और सेंस ऑफ ईगो है, अलगाव का भाव है और अहंकार की स्थिति है, और उसके पास जो समस्या है वो है complete identification with the separation and with the ego. वो अपने विभाजन और अपने अहंकार से पूरी तरह तादात्म्य में है, उससे शामिल होकर चलता है, इसीलिए वो पीड़ित होता है। उसके लिए वो केवल काम चलाऊ उपयोगिता की चीज़ नहीं, वो वही वही है, टोटलिटी उसकी वही है, उसमें कोई अंतर नहीं। और जो संत है, इनलाइटेंड पर्सन है, उसके लिए वो बस एक काम चलाऊ स्थिति है। ये अंतर ही सबसे बड़ा अंतर। देखने में बहुत मामूली लगता है, लेकिन यही अंतर है। और बाकी जो अहंकार शून्यता की या विभाजन मिट जाने की, उससे एक हो जाने की जितनी बातें हैं, वो केवल फैंटेसी हैं, फैंसी हैं, वो कभी नहीं होती, उतना रहता है। ठीक है।